हाई गाईज वेकम टू मैं चैनल ब्यूटी सीक्रेट्स रिवील आज मैं आपको बताऊंगे क्या कोल गेट से डाक सरकल रिमूव होते हैं यह हमारी अंडर एरिया के लिए सेफ है या नहीं और क्या ऐसा करें डाक सरकल को रिमूव करने के लिए तो आए देखते हैं कि इसे क या बनाना है पर उसके पहले जल्दी से मिन चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरी किसी okchnet कर सके और इकन पर छेयंगर देश विटीन के बीडियों के आपको अफ्थेट मिल सकें लोगेट में बेकिंगे वीड़ोड बेक्ष एब और युपि करें क्योंकि इसमें कुछ इस तरह की चीजे होती है जो अगर आपकी आप में चली जाएंगी तो वह आपकी आपको काफी एफेक्ट कर सकती है और हमारे डाक सर्किल जहां पर होते हैं आपको के नीचे वह एरिया काफी सेंसिटिव होता है तो यह उसके लिए सूटिबल नही है आज मैं आपको एक ऐसी रेमेडी बताऊंगी जिसके सारे इंग्रीडियन्स आपके पास मौजूद होंगे जादतर और जो कि बहुत ही एफेक्टिव है डाक सर्किल को रिमॉफ करने के लिए एक बहुत ही ईजी रेमेडी है जो मैं रोज यूज करती हूँ और मेरे डाक अब इसमें डालें दो चम्मच रोज वाटर यानि की गुलाव जल के लास्ट में इसमें एक विटामिनी का कैपसूल डालना है आपके पास अगर विटामिनी का कैपसूल ना हो ओल हो तो आप इसमें ओल भी यूज कर सकते हैं अब इन सारे चीजों को अच्छे से मिक्स कर लें और जब तक मैं इसे मिक्स कर रही हूँ आपने अगर अभी तक मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मे अब इसे एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर लें रोज रात को इस क्रीम को अपने डाग सर्किल वाले एरिया पे यानि कि अंडराय की एरिया पे अपलाय करें और रात भर के लिए लगाया रहने छोड़ दें आपके डाग सर्किल बहुत इसली रिमूव हो जाएंगे आपके डाग सर्किल को रिमूव करने के लिए और यह एफेक्टिव भी नहीं है मैंने इसे खुड ट्राय किया है और भी मेरे अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें फिर मिलूंगे आपसे एक अमेजिं आपसे खुड़ो